इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 21 अगस्ट 2030 विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधरन और अलोकिक हूँ मैं अपने जीवन पर इश्वर की अलोकिक कृपा की घोशना करता हूँ जो मैं अपने दम पर नहीं कर पाया वह मेरे लिए इश्वर ने किया है अलोकिक अफसर, चंगाई, बहाली और सफलताएं मसी यीशू में मेरी विरासत है मैं मजबूत, स्वस्थ और समजदार हूँ मैंने ऐसी प्रवतिभाख होजी है जो मुझे नहीं पता था कि मेरे पास है उनकी इश्वर ये शक्ती ने मुझे जीवन और भक्ती से संबंदित सबी चीजें दी है पवित्र आत्मा की शक्ती से मैं इश्वर प्रदत सपने को पूरा करता और जारी करता हूँ यहां मेरी घोशना है डिव्य स्वास्थ्य की स्विक्रोप्ती मैं किसी भी भिमारी भय या आतंक से उपर उठकर विज़ई होकर जीता हूँ परमेश्वर के वचन के माध्यम से मैं अपने जीवन और परिस्थितियों का प्रभारी और नियंत्रण में हूँ मैं मजबूत, निर्भीक और साहसी हूँ आराम की उच्चिस्थती में काम कर रहा हूँ और स्वास्थ्य और कल्यान में फल फूल रहा हूँ येश्व के नाम में आमेन मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा येश्व के नाम में योहन 14-13 मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्थ हूँ मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ, मैं इश्वर और मानव जाती का कृपा पात्र हूँ मैं वही बोलता हूँ, जो मैं देखना चाहता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फल उत्पन करता हूँ मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूंगा मेरा पत्ता मुझाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वह येशू के नाम में सम्रद्ध होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसीह येशु में हर अध्यात्मिक आशिरवाद का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते है मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतर्मन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है और मेरा शरीर पालन करता है येशु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूं इश्वर का विनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त हो मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूं मैं अपने मनुभाव से बात करता हूं परिपूर्ण बनो मसीह के मनुभाव की तरह मैं तुम्हें परमेश्वर के वचन से सरंखित होने की आज्या देता हूँ मैं अपने सनायू और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मास पेशियों और सनायू बंधन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफणों और उत्तकों से सामान्य वेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपात बनाए रखने के निये बात करता हूं मैं अपनी किडनी, लिवर और अगनाशे को पूर्णता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्डियां, जोड और काठलेज, सरेंखित, मजबूत और द्रण है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उत्कृष्ट रूप से कारे करते है मेरी आखें इस पश्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तवचा एक नवजाज शिशू और इश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रूम कस गए है मैं अपने बालों को स्थिर रहने की आग्या देता हूं और जहां व्रधी की आवश्यक्ता है मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हूं मेरे दान, मसूडे, जबडे की हड्डियां और तंत्रिका और रक्ट की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मिटर एक दूसरे के साथ पूर सामन जस्य में हैं और अपने कारियों को सामान्य रूप से निश्पादित कर रहे हैं मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खाद्यपदार्थों को पचाने, अवशोशित करने और आत्मसाथ करने में सक्षम है और चया पचे अपशिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सरजित होते हैं मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितलता, गपशप, आलस्य, अधिक नीन, सुस्ती और बाध्यकारी खरिदारी में सभी प्रकार के व्यसनों, शराब, निकोटिन, ड्रक्स, त्वीघातुमान, अत्यदिक भोग को कैद करता हूँ और मसीह की आज्याकारिता में लेता हूँ जैसे येशू वैसा ही मैं, इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है इस दिये खाद्य पदार्थों, धूल, जानवरों, आधी ऐलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझ इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन तंत्र परियाप्त मात्रा में और अच्छी गतिशीरता वाले शुक्राणूं का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है और जन्म तक भून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग हर कोशि का पूणता में कार्य करता है जिसके लिए ईश्वर ने इसे कार्य करने के लिए बनाया है और मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विकृती को येशु के नाम पर मना करता हूँ आमेन, मेरा संपून मानशरी रचना विज्ञान चया पचे और शरीर क्रिया विज्ञान मसी यीशु में परिपूर्ण है, महिमा, हालिलुया, आमेन पिता ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ शलोम